कि पॉइंट के बारे में। तो आपको पता है कि हम पॉइंट दो टाइप के अभी भी यूज कर रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट है this is the mechanical point, sorry electrical point, और ये हमारा मैकेनिकल पॉइंट है। अभी भी हमारे पास ये दोनों टाइप के पॉइंट हैं, बट अगर ये पॉइंट इंटरलॉक्ड है सिग्नल से, हमारा सिग्नलिंग यार्ड है, तो हम एक सूटेबल इलेक्ट्रिकल कंट्रोल इसके साथ जरूर। जो motor point है ये हमने बताया था पिछले क्लास में, इसके साथ हमारे पास फिंगर कांटेक्ट होते हैं जो N C, N D, R C, R D, reverse control, normal control, reverse detection, normal detection. यहाँ से हम इलेक्ट्रिकल कंट्रोल इसका ले लेते हैं, इसमें भी नॉर्मल और रिवर्स कंट्रोल लेते हैं, लेकिन उसके लिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इक्विपमेंट लगाते हैं। This equipment is known EPD, electrical point detector. दोनों में सेम चीज है, दोनों इसमें दो अलग-अलग बक्से हैं, इसमें एक ही है। फिंगर को ओनली ऑपरेट कराते हैं मैकेनिकली थ्रू स्लाइड, और ये टंग रेल के मूवमेंट के हिसाब से। जब हम पॉइंट के कोर्सेज करेंगे तो दोनों के बारे में पार्ट्स, फंक्शन और इसकी सर्किट डिटेल बताएंगे आर एस जीरो जीरो टू में, सबको पता है। वहां पे इसके बारे में हमारे पास डिटेल्स है। यहाँ सिर्फ इतना जानना है कि यार्ड में पॉइंट होते हैं, जो हम एक इलेक्ट्रिकल पॉइंट लगाते हैं, दूसरा मैकेनिकली पॉइंट लगाते हैं। अब दोनों का फंक्शन सेम है, नथिंग चेंज, दोनों का फंक्शन सेम है। तो हमारे पास जो अभी 143 mm और 220 mm दो स्ट्रोक वाले पॉइंट यूज करते हैं, जिसकी स्पेसिफिकेशन है I R S S thirty seven, one forty three M M जो I R S S twenty four दो हज़ार दो है अप्रूव टाइप, ये motor point की स्पेसिफिकेशन है। और I R S thirty seven, S thirty seven जो है ये हमारी स्पेसिफिकेशन है, उसमें यूज्ड होने वाले डीसी स्प्लिट मीटर की। इसको डीसी स्प्लिट मोटर क्यों कहते हैं, पिछले क्लास में आप लोगों को बहुत बेहतर से हमने बताया था, बहुत लंबे डिटेल के हिसाब से कि क्यों कहते हैं, ठीक है। <clears throat> दूसरी चीज क्या है कि इसको ऑपरेट करने के तरीके हमारे इलेक्ट्रिकली भी हैं और दूसरे मैनुअली भी हैं, क्रैंक हैंडल आगे मिलेगा, और इसको हम लोग motor point में बहुत बेहतर से सर्किट के साथ जानेंगे, ठीक है। इसका जो मेन चीज है, अपने आपको पिछले क्लास में बहुत बताया था, शायद आपने लोग सर ऑब्स्ट्रक्शन टेस्ट नहीं बताया था, अब मुझे रिकॉल हो रहा है कि इसको भी हम लोगों ने चर्चा किया था कि 140 mm पे हमारे पास तीन टेस्ट पीस, हमारे जो साइज है टेस्ट पीस के वो तीन साइज के होते हैं, सबको पता है। तीन साइज में जहां जहां मैकेनिकल है वहां तो तीनों साइज का प्रयोग आपको करना है, लेकिन जहां सिर्फ इलेक्ट्रिकल है वहां पे तीनों साइज का प्रयोग में भी नहीं है। Three five, three M M, sorry five M M, three point two five M M, one point six five M M.
ये हमारे पास तीन साइज के टेस्ट पीस हैं, जिसका फंक्शन है अगर आपके पास मैकेनिकल पॉइंट है तो मैकेनिकल पॉइंट के ईपीडी को टेस्ट करना है और उसके लॉकिंग को टेस्ट करना है। मैकेनिकल पॉइंट में दो टेस्ट होते हैं, एक तो लॉकिंग कि हमारी जो लॉक प्लंजर है एफपीएल में जा रहा है कि नहीं जाना है। दूसरा कि 1.65 से हम लोग टेस्ट करते हैं कि इंडिकेशन आ रहा है कि नहीं और लॉक जा रहा है कि नहीं। तीसरा दोनों में कुछ नहीं आना है। तो जब आपकी मैकेनिकल की बारी आएगी तो 1.65 में लॉक प्लस इंडिकेशन दोनों आ जाना है। 3.25 जब आप चेक करेंगे तो 3.25 में भी लॉक भी नहीं आना है, नहीं आना है और इंडिकेशन भी नहीं आना है। 5 mm में भी लॉक भी नहीं आना है, इंडिकेशन भी नहीं आना है। नॉर्मली हम टेस्ट यही करते हैं, बट अगर किसी कंडीशन में हमारे 3.25 में लॉक आ गया तो हमने टॉलरेंस बना के इसको रखा है, टॉलरेंस बना के रखा है कि 3.25 में अगर लॉक आ गया बट इंडिकेशन नहीं आया, लॉक आ गया लेकिन इंडिकेशन नहीं आया, देन आप मर्सीबल हैं कि ठीक है चलो कोई दिक्कत नहीं है, मैकेनिकल है, स्लैकनेस आ गई, 3.25 में लॉक आ गया लेकिन इंडिकेशन अभी भी नहीं आया। बट अगर 3.25 में लॉक भी आ गया इंडिकेशन भी आ गया, देन आप पे चार्ज लग सकता है कि you are not good maintainer, आपको मेंटेन सही से नहीं हो रही है। और 5 mm में दोनों में कुछ नहीं आना है। तो ये मैकेनिकल की बारी थी। लेकिन जब आप इलेक्ट्रिकल में आते